माँ गायत्री और गुरुदेव के चरणों में कोटि कोटि नमन। gayatrisafhna के चमत्कार। इस पुस्तक में एक गायत्री साधक कैसे अपनी कहानी बताते हैं कि मैं नास्तिक से कैसे आस्तिक बन गया। वो लिखते हैं, मैंने अपने इतने दिन के जीवन में कभी देवी देवताओं तथा भगवान का अस्तित्व स्वीकार नहीं किया। मेरे पेट में रोगों ने अपना स्थायी निवास बना लिया था। उन्होंने अपने बाहुबल से अनेकों चिकित्सीय औषधि सेना का विनाश कर अपना घर आबाद करके रखा था। मैं इन संघर्षों से ऊब गया था। चुपचाप रोग देव का कटु तीव्र दंशन सह लिया करता था। मेरी पत्नी ने बड़े ही स्नेह स्निग्ध स्वर में कहा, भगवत आराधना करो, तभी तुम्हारे रोग दूर होंगे। मैंने उसे हंसी में उड़ा दिया। साथियों ने समझाया तो उनका भी उपहास कर दिया। एक बार हमारे यहाँ के सेक्रेटरी महोदय श्री गायत्री तपोभूमि मथुरा से होकर आए और यहाँ आकर गायत्री मंत्र की बड़ी बड़ी महिमा हमें बताने लगे। मैंने उसका तीव्र प्रतिवाद किया। इस पर उन्होंने कहा कि तुम इसका प्रयोग करके परीक्षण कर सकते हो। इस वाणी में उनकी सारी श्रद्धा शक्ति केंद्रित थी। मैंने भी इस बार जांच के तौर पर ही सही उसे स्वीकार कर लिया और नित्य नियमित जप करने लगा। मैं स्वयं विस्मित था कि कैसे और क्यों स्वयं ही मेरे पेट के रोग एवं आर्थिक तथा अन्य समस्याएं स्वतः ही सुलझने लगी थीं, जिन्हें मैं अपनी सारी बुद्धि एवं अन्य शक्ति लगाकर भी सुलझा नहीं पाया था। आज मैं सबों का उपहास सहकर भी कट्टर आस्तिक हूँ और दुनिया के सभी नास्तिकों को चुनौती देता हूँ कि आप सभी गायत्री महामंत्र का परीक्षण करके देखें। रोग किले को छोड़कर भाग गया है। आज वहाँ गायत्री माता की कृपा रूप स्वास्थ्य देव विराजमान है। श्री गणपत विठोबा खाम गांव के परिवार के एक न एक व्यक्ति सदा किसी न किसी रोग से ग्रसित ही रहते थे। कितने रुपए खर्च कर दिए पर इस क्रम में अंतर बिल्कुल भी नहीं आया था। यहाँ तक कि आर्थिक दशा भी अब खर्च करने योग्य नहीं रह गई थी। उन्होंने भी इसी महामंत्र की प्रेरणा से गायत्री उपासना आरंभ की और कुछ ही दिनों में पारिवारिक रोगों के साथ आर्थिक कष्टों से भी छुटकारा मिल गया। एक दूसरे साधक लिखते हैं कि जीवन के सभी क्षेत्रों में माँ की कृपा से मुझे लाभ प्राप्त हुआ है। माता की कृपा की कोई सीमा नहीं है, केवल हमें उनके अनुकूल होने की आवश्यकता है। मैं और मेरी धर्म पत्नी दोनों ही गायत्री उपासना करते आ रहे हैं, पर मेरी अपेक्षा पत्नी की निष्ठा और भक्ति विशेष है। अखण्डज्योति की प्रेस की दिव्य पुस्तकें ही मेरी पथ प्रदर्शिका हैं। हम अपने जीवन में पग पग पर अनुभव करते हैं कि माता हमारी सहायता करने के लिए सदा खड़ी रहती हैं।
मेरी जीविका का आधार नौकरी है, फिर भी कभी अर्थ के अभाव का अनुभव होते ही माता उसे किसी भांति पूरा कर देती हैं। मेरी नौकरी में जब बदली के अवसर आते हैं तो माता ने सदा मेरे इच्छित स्थानों में ही मुझे नियुक्त करवाया और अनचाहे चाहे मेरे ऊपर के सभी पदाधिकारी गण मुझसे सदा प्रसन्न ही रहते हैं। ऐसी कृपा से हमारे जीवन में सदैव कृपा के माँ के दर्शन होते रहते हैं। एक बार किसी भयंकर ग्रह दोष के कारण मैं बीमार पड़ा। उपचार करते हुए भी रोग बढ़ते ही गए और एक दिन मैं बेहोश हो गया। शरीर शीतल हो गया, नाड़ियां शिथिल पड़ गईं, सभी घबरा उठे और सिसकियां भरने लगे, पर मेरी धर्मपत्नी की श्रद्धा अविचल थी। उसके मुख पर घबराहट की छाया भी न पड़ी। यद्यपि एक महीने से मेरी सेवा करते हुए उसे भली प्रकार भोजन और शयन का भी पूरा अवसर नहीं मिल पाया था। पांच घंटे तक मैं बेहोश रहा और वह उपासना में तल्लीन रही। उसके आते ही मैं ठीक उसी भांति होश में आ गया जैसे कोई नींद पूरी होने के बाद उठ बैठता है। फिर तो एक सप्ताह में ही मैं पूरा चंगा हो गया। इसी प्रकार मेरी बड़ी बच्ची मोती झरे की बीमारी में अपने होशो हवास खो बैठी थी। मेरी पत्नी ने माता से प्रार्थना की और बच्ची होश में आ गई और दो चार दिन में रोग मुक्त भी हो गई। हम तो सब काम करते हुए माता के भरोसे निश्चिंत रहते हैं। हमें विश्वास है कि माता कभी बुरा नहीं होने देंगी। तो ऐसी अविचल श्रद्धा होती है भक्तों की, तो माँ भी कैसी अविचल होकर अपने भक्तों की रक्षा करती हैं। आप खुद देखिए और समझिए। अगर आपकी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।